Hello everyone, welcome back to my channel. इस बकरा ईद मैंने ट्राई किए थे मटन के seekh kabab, बहुत ज़्यादा टेस्टी बने थे, सबको बहुत पसंद आए थे। तो घर पर बनाएंगे बिना तंदूर के seekh kabab. तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पैन लिया और इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल अच्छे से गर्म कर लेंगे और उसमें हम दो मीडियम साइज़ की प्याज डालेंगे और हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे जब तक कि ये थोड़ी गोल्डन नहीं हो जाती। तो देखिए यहाँ पे अच्छे से गोल्डन हो चुकी है। अब हम इसे रख देंगे ठंडा होने के लिए, क्योंकि हमें इसे पीसना है। तो मैंने यहाँ पे लिया है एक किलो तक के मटन। तो आप रूखा मटन लीजिएगा, ज़्यादा चिकना ना हो, नहीं तो इसके कबाब अच्छे नहीं बनेंगे। तो मैंने इसे मिक्सी जार में ग्राइंड कर लिया है और देखिए कितना बारीक कीमा बन के तैयार है। उसके बाद हम यहाँ पे खड़े मसाले को पाउडर बना लेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक तेज़पत्ता लिया है, एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है, चार लौंग ली है और आधा टुकड़ा मैंने चक्री फूल लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ी सी जावित्री ली है और थोड़ा सा जायफल लिया है, इसे भी हम डाल देंगे मिक्सी जार में। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक बड़ी इलायची ली है, तो इसको हम छील के इसके दाने डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे चार छोटी इलायची, उसके भी हम इसे छील के दाने डालेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे हाफ़ टी स्पून ज़ीरा लिया है और हाफ़ टी स्पून सौंफ ली है, तो इसे भी हम डाल देंगे। तो इसे कवर करके हम इसका पाउडर तैयार कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे खड़े मसालों का पाउडर तैयार है। उसके बाद हम मिक्सी जार में ले लेंगे तली हुई प्याज, जिसे मैंने ठंडा होने के लिए रखा था। उसमें हम डालेंगे चार सूखी लाल मिर्च और उसमें हम फिर डालेंगे नौ दस तक के काजू और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसका अच्छे से पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे पेस्ट तैयार है। उसके बाद हम यहाँ पे कीमा लेंगे और उसमें डालेंगे टू टीस्पून तक के कच्चा पपीते का पेस्ट। तो मैंने ये पेस्ट पहले तैयार कर लिया था। उसके बाद हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून धनिया पाउडर। उसके बाद हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून chaat masala. उसके बाद हम इसमें डालेंगे टू टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। उसके बाद हम इसमें डालेंगे प्याज का जो हमने पेस्ट तैयार किया था उसे भी डाल देंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। उसके बाद हम इसमें नींबू डालेंगे, तो मैंने यहाँ पे आधा नींबू लिया है। उसके बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे टू टीस्पून तक के लाल मिर्च पाउडर डाला है, तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे भुना बेसन डाला है थ्री टेबल स्पून। उसके बाद मैं यहाँ पे घी डाल रही हूँ देसी, तो ये मैं फोर टेबल स्पून तक के डालूंगी। तो अच्छे से घी डालें ताकि हमारे जो seekh kabab में काफ़ी अच्छे से सॉफ्टनेस आए, तो घी डालना ज़रूरी है। उसके बाद मैं यहाँ पे सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दूँगी और इसे मैं एक पूरा दिन के लिए छोड़ दूँगी फ्रिज में। अगले नेक्स्ट डे हम इसके seekh kabab बनाएंगे। तो ये देखिए मैं इस तरह से इसे उठा के रख दूँगी। तो देखिए नेक्स्ट डे पे मैंने इसे अच्छे से कवर करके रखा था फ्रिज में। तो ये देखिए अब हम इसके seekh kabab बनाएंगे। तो मैं थोड़ा सा इसे अच्छे से मैश कर लेती हूँ, क्योंकि एक लेयर आ जाती है इसके ऊपर फ्रिज पे रखने से।
तो seekh kabab बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कटोरी में थोड़ा सा पानी और ये पाइप ली है जो बच्चे इससे पानी पीते हैं या दूध पीते हैं, वो वाली स्ट्रॉ ली है ये मैंने। तो अपने हैंड को थोड़ा सा डैप कर लेंगे पानी से। उसके बाद हम इसमें एक अच्छे से क्वांटिटी लेंगे कीमा की और इसे इस तरह से पहले रोल कर लेंगे। उसके बाद जब अच्छे से ये चिकना हो जाएगा उसके बाद स्ट्रॉ डालेंगे और एक seekh kabab की इसे शेप देंगे। ये देखिए इस तरह से प्रेस कर कर के धीमे धीमे प्रेस करेंगे और इसे एक थोड़ा सा लंबा करेंगे, जैसे seekh kabab होते हैं उस तरह से हम लंबा कर लेंगे। तो थोड़ा सा लंबा ही इसे बनाइएगा क्योंकि जब ये तले जाते हैं तो ये ना छोटे हो जाते हैं। तो ये seekh kabab मैंने बकरीद में अपनी चाची के यहाँ खाए थे, वो बहुत ज़्यादा टेस्टी उन्होंने बनाए थे। तो उन्हीं की रेसिपी पूछ के मैंने इसे ट्राई किया है, पर इसमें कोयले की उन्होंने धुनी भी देने को कही थी, पर मुझे कोयला मिला नहीं, वो मैंने नहीं किया है। अदरवाइज़ और सब कुछ डाला है इसमें जो उन्होंने बताया था। ये उन्हीं की रेसिपी बहुत टेस्टी बने, तो इस तरह से आप ज़रूर ट्राई करें। तो देखिए यहाँ पे seekh kabab अच्छे से बन चुका है। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डिप करूँगी हाथ में और इस तरह से इसको डैप करूँगी और ये चिकना हो जाएगा और इसे हम धीमे से ये देखिए इस तरह से निकाल लेंगे। तो देखिए हमारे यहाँ पे seekh kabab इसी तरह से हम सारे seekh kabab तैयार कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे सारे seekh kabab तैयार कर लिए हैं। तो अब हम इसे पैन में बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा सरसों का तेल ले लेंगे और उसे गर्म कर लेंगे। उसके बाद हम इस तरह से एक एक करके seekh kabab रख देंगे। तो मैंने यहाँ पे गैस का फ्लेम मीडियम रखा है, हम मीडियम फ्लेम में बनाएंगे ताकि ये अच्छे से अंदर तक के पक जाएँ। और ये देखिए थोड़ी देर के बाद हम इसे इस तरह से पलट देंगे, चारों तरफ से इसको हम पलटते हुए बनाएंगे ताकि हमारे अच्छे से पक जाएं seekh kabab. और देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है। तो देखिए यहाँ पे seekh kabab अच्छे से पक चुके हैं अंदर तक के। अब हम इसे एक एक करके निकाल लेंगे, ये देखिए इस तरह से प्लेट पे। और इसी तरह से हम सारे seekh kabab को अच्छे से तल लेंगे। तो देखिए कितनी आसानी से seekh kabab बनके घर पे तैयार हैं बिना तंदूर के, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो इसे ज़रूर ट्राई करें। तो मैंने यहाँ पे हरी चटनी और थोड़ी सी प्याज और नींबू के साथ इसे सर्व किया है। तो आप भी seekh kabab के मज़े घर पे ले सकते हैं। तो मुझसे तो वेट नहीं हो रहा, मैं तो यहाँ पे थोड़ा सा ट्राई करने जा रही हूँ। तो ये देखिए कितने ज़्यादा अच्छे बने हैं और हरी चटनी के साथ तो बहुत ही मज़ेदार लगते हैं।
अगर रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, share करें अपने दोस्तों और फैमिली के साथ और मेरे चैनल पे क्लिक करके सब्सक्राइब का बटन प्रेस करें और बेल आइकन पे ऑल का ऑप्शन प्रेस करें तो आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अलविदा।